नमस्ते दोस्तों क्या हाल है यह हमारे रपीसर है अब बताएंगे आपको इस बाइक बाद तो यह जो गाड़ियन हमारी स्टैंडर्ड 350 है बुलट 350 इसके अंदर जो इंजन है वो यूसी इंजन है और आप जो 2030 के अंदर गाड़ फैलो दोस्तों कैसे उम्मीद करता हूं उस अपना जो जे प्लेट फार्म का इंजन है वो इस टैंडर्ड के अंदर लाउंच करने वाली है ऐसा प्लान है गंपनी का और 2023 के अंदर वो गाड़ी आने वाली है तो जिस किसी को भी डुबडुक की आवाज पसंद है तो वो अभी से ही बुलट खरीब ले मतलब वो इंज किसी को इस टैंडर्ड ज्यादा पसंद है तो वो इस टैंडर्ड बुलट खरीब ले क्योंकि ये इंगम कंपनी एक दम ही बंद करने वाली है पिर ऐसा नहों कि आपको पस्ताना पड़ा कि मुझे ये गाड़ी पहली ले लेनी थी ऐसा सोच करके तो फटा-फट ये हैं ये बाद में कि हमें समय रहते हुए खरीब लेनी चाहिए थी बुलट तो आज हम इसी को पर इस इंजन के अंदर क्या फरेक है और उस इंजन के अंदर क्या फरेक है तो वही चीज़े हम आपको डिटेल हों बताएंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो ये जो हमाला वहाला है गाडी कंदर वहमारे इंजन अए गारी उस इंजन का मतल़ जै प्लेटवांम खाने खार टो क्लिक तरहका होगा जैसे कि यह हमारा यूसी इंजन वह मैं आपको देखा दहा हूं आओं इस इंजन में और उस इंजन में क्या परख है और ऐसा क्या पर्रोख ह अब बताएंगे आपको इससे बाइक बाइक तो यह जो गाड़ी है हमारी स्टैंजर्ट 350 है बुलट 350 इसके अंदर जो एंजन है वो यूसी एंजन है और आप जो 2003 के अंदर गाड़ी आने वाली है उसमें J-series के अंजन होगा तो उसके अंदर की जो भीट है वो इसके जैसी में इसके अंदर इंजन अलग है जे दिए की दिए नियों दो वह सायलेंट एंजन और सब्सक्राइब ने इसके अंदर का यह सायलेंट भी नहीं और रिचेयर नहीं वीन ब्रट इसकी जो भीट है दिल पर राज करने वाली लिडिस ओसके अंदर ऐसी 3d6 नहीं आईगी तो तो तीनो टेकनलोजी इस इंजन के अंदर हैं, बट जो आप गाड़ी आने वाली है, इसके अंदर एक ही टेकनलोजी होईगी, B6, उसके अंदर B3, B4, कुछ में होने वाना, तो इसके अंदर खिक स्टार्टर मिल जाता है आपको, और सेल्फ स्टार्ट भी मिल जाती है, ये बट वो इलेक्टर के स्टार्ट ही है, गजिक श्टार्ट नहीं मिलगें को, कई गारी उसकी अगर आप बैक्री डाउन हो जाएगी, तो आप इसको से स्टार्ट नहीं कर सकते, फिर आपको दखका मारके स्टार्ट करनी पूरेगी, बट ये गाड़ी है, इनके साथ की बैक पुराना है वह नई टेक्नलोजी का एंजिन है तो जल्दी से कोई उसके अधाद नहीं डालेगा तो मैं आपको डिस अड़ाने वाला हूं इसी में आप खुद प्लान कर सकते हो कि आपने कौन सी बाइक पर जाना है अगर फिर भी कोई मन में डाउट है तो मेरा नंबर है सब का देखा हुआ एंजिन है बट यह जो नया वाला है जे स्रीज के एंजिन यह किसी ने नहीं देखा अभी नहीं टेक्नलोजी का इंजन है इसके अंदर जो वीट है वह ऐसी नहीं मिलेगी डिफरेंट है आपको कौन सी बाइक पर जाना है आपको खुद का प्लान है अगर आपको डुक डुक का मज़े लेना है तो यही लेना है वरना आप कोई शीवी गाड़ी ले सकते हैं जो आपका प्लान है मैं आसा करता हूं सब्सक्राइब अच्छे सोएंगे तो मिलते हैं किसी नक्स्ट वूडियो में तब तक के लिए जाहें